आये न दिल से दिल मिलाते हैं और बिहार को आगे बढ़ाते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव यूपी न्यूज 24 और मैं हूँ आपके साथ लक्ष्मी शंकर मिस्रिप बिहार के यूट्यूबर मनिश कश्यप के मामले में एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है जी हां मनिश कश्यप ने गिरफतारी के बाद कई सारे राज उगलने शुरू कर दिया है माना जा रहा है कि मनिश कश्यप ने इस मामले में एक बहुत बड़े नेता का नाम लिया है जी हां सुत्रों के अनुसार जो अभी तक की जो सबसे बड़ी जानकारी आ रही है उसमें ये कहा जा रहा है कि मनिश कश्यप ने इस मामले में एक बहुत बड़े नेता का नाम लिया है हाला कि उसका नाम अभी तक सार्जनिक नहीं किया गया है लेकिन ये माना जा रहा है कि अब ये मामला काफी गंभीर होते जा रहा है अब यह तरीके से मनिश कश्यब को मदद किया जा रहा था, यही वज़ा है कि आर्तिक अपराथ शाखा अब मनिश कश्यब को रिमांड पर लेने वाली है, क्योंकि अब इस मामले में कई चौकाने वाले कुलासे हो सकते हैं, मनिश कश्यप कई ऐसे बड़े खुलासे कर सकता है जिस से केवल बिहार ही नहीं बलकि पूरा देश हिल सकता है आपको बता दे कि नियाले ने उसको 14 दिन के नियाईक हिरासत में भेजा है उधर तमिलनाड पुलिस भी उसको रिमान पर लेने की तैयारी में है कुल मिला कि अब ये मामला जो है फेक वीडियो से कहीं आगे निकल चुका है और अब देखना दिल्चस्प होगा कि मनिश कश्यप से अब इस मामले में क्या-क्या राज उगलता है क्योंकि माना जा रहा है कि ये अब मामला इतना बड़ा है कि इसमें कई बड़े लोग फंसत लेकिन शुत्रों की तरफ से जो जानकारी मिल रही है उसमें यही है कि मनिश कश्यप ने जो नाम लिया है और जिन मददगारों के बारे में बताया है कि जो लोग उसकी मदद कर रहे थे माना जा रहा है कि पुलिस अब उन सब की रिपोर्ट खंगालेगी सब के पीछे पड़ेगी और उसके बाद इस मामले के तह तक जाएगी और फिर जो निकल कर आएगा उससे कुछ चौकाने वाले खुलासे हो सकते हैं फिलाल अभी तक जो जानकारी है उसमें यही है कि मनिश कश्यप को यह जो आरतिक अपराद साका है वो उन्हें रिमान पर लेकर कडाई से पुस्तास करने जा रही है और उसके बाद उम्मीद की जा रही है कि इस मामले में कई चौकाने वाले खुलासे होंगे देश दुनिया की बागी कवरों के लिए आप देखते रहे है लाइब यूपी न्यूज टॉन्टिफोर